हेलो दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel M P N online study पे स्वागत है। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे electrician theory 2nd year के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। दोस्तों इसे इलेक्ट्रो मैकेनिकल इलेक्ट्रॉनिक्स वाले भी पढ़ सकते हैं, मैकेट्रॉनिक्स वाले भी पढ़ सकते हैं और साथ ही साथ wireman वाले भी पढ़ सकते हैं। ये model paper लगभग आता है, तो अगर आप इन ट्रेड से हैं तो आप इसे ज़रूर तैयार करके जाइएगा। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन पे बात करते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, डीसी जनरेटर में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का क्या नाम है? तो आपको इसका राइट आंसर बताना है। यहाँ पे जो एक्स दिखाया गया है तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा। इसे हम कम्यूटेटर रेजर के नाम से जानते हैं, यहाँ पर जो प्रदर्शित किया गया है। तो साथियों अगर अभी तक आपने तैयारी नहीं किया है तो प्लीज़ आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन करिए। वहाँ पर आपके सभी सब्जेक्ट के आईटीआई के ऑल ट्रेड और पर सब्जेक्ट के पाँच पाँच सौ क्वेश्चन हमने बना के रखे हैं। आप वहाँ से जाकर देख के डाउनलोड करके अच्छी तैयारी के साथ पास हो सकते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, डीसी जनरेटर का नाम क्या है? यहाँ पे जो डीसी जनरेटर दिखाया गया है इसका क्या नाम है आपको बताना है। तो राइट आंसर कौन सा होगा, वो हो जाएगा ऑप्शन है आपका differential long shunt compound generator. चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है आपका, डीसी जनरेटर में विद्युत ईएमएफ की दिशा ज्ञात करने के लिए किस नियम का प्रयोग किया जाता है? तो तीन ऑप्शन आपके यहाँ पे दिए गए हैं साथियों, चौथा ऑप्शन आपका यहाँ ऊपर दिए गए हैं। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, वो हो जाएगा ऑप्शन डी, फ्लेमिंग के दाहिने हाथ का नियम। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, डीसी जनरेटर में उत्पन्न ईएमएफ उत्पन्न विद्युत वाहक बल की गणना करने के लिए किस सूत्र का हम प्रयोग करते हैं? तो इसमें से जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी आपका जनरेटेड ईएमएफ बराबर five Z N upon sixteen into P upon A volt. तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच है आपका साथियों, ईएमएफ की गणना करने का सूत्र क्या है एक डीसी मोटर में? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका पाँच का, वो हो जाएगा option C, E B is equal to V minus I A into R A volts. यह जो है दोस्तों आपका ईएमएफ गणना करने का सूत्र है डीसी मोटर में। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, आपको इस फिगर में यक्स द्वारा प्रदर्शित भाग का नाम बताना है कि इस प्रदर्शित भाग का क्या नाम है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी, इसे हम पोल शू के नाम से जानते हैं। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सात है, डीसी जनरेटर का नाम क्या है? डीसी जनरेटर को और हम किस नाम से जानते हैं? यहाँ पर दिखाया गया साथियों, आरेख दिखाया गया, आपको इस आरेख को देख के बताना है कि इस डीसी जनरेटर को हम किस नाम से जानते हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह कौन सा होगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। इसे हम दोस्तों अलग से उत्तेजित जनरेटर के नाम से, जिसे हम सेपरेटरी एक्साइटेड जनरेटर के नाम से जानते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, तो आप वीडियो पे लास्ट तक बने रहिएगा।
तीस महत्वपूर्ण प्रश्न है। जनरेटर द्वारा किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है? जनरेटर के द्वारा हम किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, यांत्रिक ऊर्जा को हम इलेक्ट्रिक ऊर्जा में बदलते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं साथियों। अगला क्वेश्चन है, डीसी जनरेटेड फ़ील्ड का क्या नाम है? यहाँ पे जो दिखाया गया है इस फ़ील्ड का क्या नाम है, आपको राइट आंसर देना है। तो आप सभी विकल्प यहाँ पे देख सकते हैं पूरे क्वेश्चन, ताकि आपको समझने में आसानी रहे। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा साथियों वो क्या है, वो हो जाएगा आपका यौगिक जनरेटर। आपका ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है आपका, जनरेटर डीसी जनरेटर का सिद्धांत क्या है, आपको इसमें बताना है। जो डीसी जनरेटर का सिद्धांत है वह क्या है। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, वह हो जाएगा फैराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरण नियम। यह राइट आंसर हो जाएगा। बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं जो आप फ्लेमिंग के दाएँ हाथ के नियम मार के आएँगे तो आपका राइट आंसर नहीं होगा। जो आपका राइट आंसर है वह है फैराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरण का नियम। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है साथियों, गतिशील रूप से प्रेरित ईएमएफ के लिए सूत्र क्या है? गतिशील समय में जब प्रेरित ईएमएफ होता है उसी उस समय आपको सूत्र बताना है कि उस समय डीसी का डीसी जनरेटर का क्या सूत्र होगा। तो ग्यारह का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा option C B L V sine theta volt. चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है साथियों, चुंबकीय क्षेत्र में दिशा ज्ञात करने के लिए किस नियम का उपयोग करते हैं? जब हम चुंबकीय क्षेत्र में दिशा ज्ञात करते हैं साथियों उसमें हम किस नियम का प्रयोग करते हैं? आपको चारों ऑप्शन यहाँ पे दिख रहे होंगे। तो राइट आंसर कौन सा होगा? ऑप्शन डी हो जाएगा, फ्लेमिंग के दाहिने हाथ के नियम का प्रयोग करते हैं। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह पे बात करते हैं। डीसी जनरेटर के भाग का नाम आपको बताना है। ये जो भाग दिख रहा है साथियों इसका नाम बताना। I hope आपको समझ में आ गया होगा और या बहुत ही ज़्यादा इजी क्वेश्चन भी है। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा आपका आप साथियों तेरह का, वो हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। इसे हम योक या फ्रेम के नाम से जानते हैं, जो कि बाहरी आवरण होता है और यही सबसे ज़्यादा सुरक्षा प्रदान करता है हमें। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है, फोर पोल डीसी जनरेटर के डुप्लेक्स लैप वाइंडिंग में कितने समानांतर रास्ते होते हैं? तो जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका साथियों ऑप्शन सी, आठ रास्ते जो हैं होते हैं डीसी के लैप वाइंडिंग के समानांतर रास्ते में। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है डीसी जनरेटर के भाग का नाम बताना है आपको। इस भाग को हम किस नाम से जानते हैं जो यहाँ पे प्रदर्शित किया गया है, आपको इसका राइट आंसर देना है। तो इसे हम किस नाम से जानते हैं, चारों ऑप्शन आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे साथियों। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इसे हम आर्मेचर कोर लेमिनेशन के नाम से जानते हैं। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह है आपका, डीसी जनरेटर में इंटरपोल कैसे जुड़े होते हैं? इसमें आपको बताना है कि इंटरपोल कैसे जुड़े होते हैं। तो जो सोलह का आपका राइट आंसर होगा वह होगा आपका ऑप्शन ए, आर्मेचर के साथ श्रृंखला में जुड़े होते हैं, इन सीरीज विथ आर्मेचर।
चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह, एक स्वयं उत्तेजित डीसी जनरेटर में अवशिष्ट चुंबकत्व की आवश्यकता क्या होती है? तो इसका आपको राइट आंसर देना है। तो कौन सा राइट आंसर हो जाएगा साथियों? वो हो जाएगा ऑप्शन ए, वोल्टेज का निर्माण करना जो है यह सबसे ज़्यादा आवश्यकता होती है चुंबकत्व में। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं साथियों। आपका अगला क्वेश्चन है अट्ठारह नंबर पे, डीसी मशीनों में कौन से दो बिंदु हैं जो ब्रश संपर्क प्रतिरोध को मापते हैं? वो आपके दोनों बिंदु के नाम बताना है जो ब्रश संपर्क और प्रतिरोध को मापते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 18 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन सी, ब्रश और कम्यूटेटर के बीच का प्रतिरोध जो है मापते हैं। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन है 19 नंबर, किस वोल्टेज ड्रॉप को हम एक्स के रूप में चिन्हित किया गया है? यहाँ पे जो वोल्टेज ड्रॉप दिखाया गया है साथियों, यह एक्स के रूप में किस को प्रदर्शित किया गया है? तो राइट आंसर जो होगा वो हो जाएगा आपका 19 का सी हो जाएगा आर्मेचर रिएक्शन ड्रॉप। यहाँ पे जो एक्स द्वारा प्रदर्शित किया गया है वो आर्मेचर रिएक्शन ड्रॉप है। क्वेश्चन नंबर 20 पे बात करें तो वह है कंपाउंड जनरेटर का नाम क्या है यदि शंट फील्ड आर्मेचर के साथ समांतर में जुड़ा हुआ है। जब वह आर्मेचर के साथ समानांतर में जुड़ा है तो वह कौन सा कंपाउंड जनरेटर होगा? तो आपको इसका राइट आंसर देना है। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन डी हो जाएगा right answer, short shunt compound motor, जिसे हम लघु शंट यौगिक मोटर के नाम से, जनरेटर के नाम से जानते हैं। अगला क्वेश्चन है, क्यों एक डीसी जनरेटर के आर्मेचर कोर पटलित है? आपको इसमें से राइट आंसर बताना है। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? चारों ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखाए गए हैं, तो चारों ऑप्शन को देख देख के बताना है। ताम्र हानि कम करे, घर्षण हानि कम करे, या हिस्टोरिसिस हानि को कम करे, या भंवर धारा हानि को कम करे। तो क्यों डीसी के जनरेटर को हम आर्मेचर कोर से जो पटलित है वह क्यों है? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, भंवर धारा हानि को हम कम करें, reduce the eddy current losses. चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 है आपका, डीसी जनरेटर का आर्मेचर प्रतिरोध बहुत कम क्यों है? आपको राइट आंसर बताना है कि डीसी जनरेटर में जो आर्मेचर का प्रतिरोध होता है वह सबसे ज़्यादा कम क्यों होता है। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा, कम वजन और साथ में आर्मेचर चलाने के कारण। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस है साथियों, डीसी जनरेटर को घड़ी की दिशा में ही क्यों चलाना चाहिए? जो डीसी जनरेटर होता है उसे हम क्लॉकवाइज क्यों चलाते हैं और क्यों चलाना चाहिए, इसको इसका आपको राइट आंसर देना है। तो तेईस का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, अवशिष्ट चुंबकत्व की रक्षा करने के लिए, जो प्रोटेक्टिव ऑफ रेजिडुअल मैग्नेटिज्म होता है उसे बनाए रखने के लिए उसे हम क्लॉकवाइज में मूव कराते हैं। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, बड़े डीसी जनरेटर में घुमावदार क्षतिपूर्ति क्यों प्रदान की जाती है? जो बड़े डीसी जनरेटर होते हैं उसमें घुमावदार जो है क्षतिपूर्ति जो है क्यों प्रदान की जाती है? तो आपका 24 में राइट आंसर कौन सा होगा? दो ऑप्शन आपको ये भी यहाँ पे दिए गए हैं साथियों।
सी और डी आपको यहाँ पे ऊपर दिखाए गए हैं। तो राइट आंसर जो हो जाएगा वह होगा आपका option C, neutralise armature reaction effect, armature प्रतिक्रिया प्रभाव को बेअसर करने पर। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है 25 नंबर, डीसी जनरेटर के वोल्टेज का निर्माण करने में विफल होने का क्या कारण है? डीसी जनरेटर में जब भी हम वोल्टेज का निर्माण करने में विफल होते हैं उस समय हमारा क्या मुख्य कारण होता है कि जो कि हम वोल्टेज का निर्माण नहीं कर पाते? तो आपका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी, फील्ड प्रतिरोध क्रांतिक प्रतिरोध से ऊपर हो जाना। जी हाँ, field resistance is above critical resistance, जो क्रिटिकल रेजिस्टेंस होता है उससे ऊपर फील्ड रेजिस्टेंस का हो जाना दोस्तों आपका वोल्टेज निर्माण फिर से नहीं होता है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 है, जनरेटर का नाम क्या है यदि इसका क्षेत्र आर्मेचर के साथ समानांतर में जुड़ा हुआ है तो उस समय जनरेटर का क्या नाम होगा? तो 26 का जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, उसे हम कंपाउंड जनरेटर या यौगिक जनरेटर के नाम से जानते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 है, डीसी जनरेटर में पोल शू का क्या उद्देश्य है? जो पोल शू होता है साथियों उसका क्या उद्देश्य होता है डीसी जनरेटर में, इसका आपको राइट आंसर बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, गैप में समान रूप से फ्लक्स को फैलाए रखने का कार्य जो है आपका पोल शू करता है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 28 पे बात करते हैं। डीसी जनरेटर में स्प्लिट रिंग का क्या कार्य होता है? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आपको इसका राइट आंसर बताना है। तो वह राइट आंसर हो जाएगा साथियों आपका option B, collects the current indirectly. धारा को धारा को क्या करना, एक दिशा में एकत्रित करना, उसका जो है सही काम होता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। जनरेटर में ब्रश बनाने के लिए किस सामग्री का उपयोग किया जाता है? जनरेटर में जो हम ब्रश बनाते हैं उसके लिए हम किस सामग्री का वहाँ पे प्रयोग करते हैं जनरेटर में? तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, वह होगा आपका ऑप्शन बी साथियों, कार्बन और ग्रेफाइट ब्रश का हम प्रयोग करते हैं। चलते हैं अगले नंबर क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 30 है, क्यों डीसी जनरेटर अपने अवशिष्ट चुंबकत्व खो देते हैं? क्या कारण है कि डीसी जनरेटर जो है अपने जो अवशिष्ट चुंबकत्व होते हैं रेजिडुअल मैग्नेटिज्म, उसे खो क्यों देते हैं? तो चारों ऑप्शन यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, रोटेशन की दिशा अक्सर बदल जाती है। जब रोटेशन की दिशा क्लॉकवाइज से एंटी क्लॉकवाइज होगी तो आपका डीसी जनरेटर जो होता है वह अवशिष्ट चुंबकत्व को खो देता है और जिसके कारण हमें वोल्टेज की प्राप्ति नहीं हो पाती। तो I hope आपको तीसों क्वेश्चन के आंसर समझ में आ गए हों दोस्तों अच्छे से। एक क्वेश्चन हम आपको देते हैं, आपको इसके क्वेश्चन का आंसर देना है कमेंट बॉक्स में। क्वेश्चन है, एक जनरेटर में योक और ध्रुव के माध्यम से चुंबकीय सर्किट कैसे पूरा होता है? आपको इसका राइट आंसर देना है। चारों ऑप्शन आपको दिए गए हैं, क्षेत्र कुंडली, आर्मेचर कोर या पटलित कोर या आर्मेचर में बाइंडिंग कंडक्टर। तो राइट आंसर क्या होगा आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो अगर आपको और भी ज़्यादा किसी अलग ट्रेड से हैं तो आप अपने उस ट्रेड का नाम बताइए ताकि उस ट्रेड का भी model paper हम प्रोवाइड करा सकें। धन्यवाद।